जय भीम साथियों, भीमा कोरेगांव शौर्य दिवस और नए साल की आप सभी को शुभकामनाएं। आज भीमा कोरेगांव में महार रेजिमेंट द्वारा दिखाए गए अदम्य साहस को 206 साल पूरे हो गए हैं। तो आइए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं जातीय अपमान के खिलाफ 500 महारों के अदम्य साहस की कहानी। बात सन 1800 की है, जब पुणे में मराठाओं का तख्ता पलटकर पेशवा सत्ता पर काबिज हो गए। पेशवा शासन की बागडोर पेशवा बाजीराव द्वितीय के हाथ में आई। ये वो वक्त था जब पेशवाओं के शासनकाल में दलितों के साथ होने वाली यातनाएं और जातीय भेदभाव अपने चरम पर था। कहा जाता है कि पेशवाओं ने मनुस्मृति जैसी पुस्तकों को सख्ती से लागू किया था। भीमा कोरेगांव में दलितों को गले में मटकी और कमर पर झाड़ू बांधकर चलना होता था ताकि उनका थूक ज़मीन पर ना गिरे और कमर पर बंधी झाड़ू से उनके पैरों के निशान मिट जाएं। यही नहीं, दलितों को अपने पैरों में घुंघरू भी बांधने होते थे ताकि ब्राह्मणों को दूर से ही पता चल जाए और उन पर दलितों की छाया ना पड़े और ना ही वो अशुद्ध हों। लेकिन 1818 में दलितों को पेशवाओं के जातिवाद के खिलाफ लड़ने का मौका मिला। दिन था 1 जनवरी 1818। पुणे के भीमा कोरेगांव में एक तरफ पेशवा बाजीराव द्वितीय की विशाल सेना थी और दूसरी तरफ ब्रिटिश आर्मी के मुट्ठी भर जवान। पेशवा की सेना में 28,000 से ज़्यादा सैनिक थे। ब्रिटिश सेना में कुल 834 सैनिक थे। इनमें से 500 सैनिक महार जाति के थे। ब्रिटिश अफसर ने इस लड़ाई को टालने के लिए पेशवा बाजीराव द्वितीय से संधि करने के लिए अपने दूत भेजे, लेकिन महार रेजिमेंट के 500 सैनिकों ने पेशवा की सेना पर हमला बोल दिया। इस युद्ध में ब्रिटिश सेना में शामिल 500 महार सैनिकों ने अपने ज़बरदस्त युद्ध कौशल को दिखाया, जिनके सामने पेशवा की सेना ज़्यादा देर नहीं टिक सकी। इन मुट्ठी भर सैनिकों ने पेशवा की सेना के छक्के छुड़ा दिए। रात होते होते पेशवा ने घुटने टेक दिए और इस तरह पेशवाओं का जातिवादी दंभ तोड़कर महारों ने अपने जातीय अपमान का बदला पेशवाओं से ले लिया। इसके बाद अंग्रेज़ों ने महासैनिकों के अदम्य साहस को सम्मान देने के लिए भीमा कोरेगांव में एक युद्ध स्मारक बनवाया, जिस पर 500 महासैनिकों के नाम लिखे गए। 1 जनवरी 1927 को Dr bhim rao ambedkar भीमा कोरेगांव गए थे। बाबा साहब के इस कदम से देश के लाखों दलितों को प्रेरणा मिली और हर साल 1 जनवरी को देश भर के दलित भीमा कोरेगांव जाकर 500 शूरवीरों के अदम्य साहस को नमन करने लगे।